पैरलेसिस का मरीज ठीक तो होना चाहता है पर पैरलेसिस को समस्ता नहीं है पैरलेसिस के मरीज को लगता है कि उसका हाथ और पैर काम नहीं कर रहा है तो कहीं न कहीं वहां कमी होगी बगर कभी उसने सोचनी कोशिश नहीं की थी जब वो हॉस्पिटल में गया था तो कहीं न कहीं उसके हाथ प्रेसिस के बंध होता है जब भी किसी को लखवे का अटैक हुआ तो दिमाग के आका थक्का है डे और अब खून का थक्के से अ cracking है किसे बंध होता है इसको समझना ह्र लखके की मरीज़ के लिए जरूरी होगय जाता है खून दिमाग में जा रहा है तो उसके साथ क्या लेके जा रहा है औक्सिजन दिमाग के सेल्ज के लिए खाना पानी अब उसमें कोलॉट आ गया एक जो भाव है वो रुख गया तो क्या होगा कि दिमाग तक खून पौपत कैसे पहुंच पाएगा अब अगर कोहां पर खून नहीं पहुचा, oxygen नहीं पूची, खाना नहीं पूचेगी, तो कितनी देर तक हमारे brain के cell जिन्दा रह पाएंगे, कुछ minute, कुछ घंटे, अब ये जो पहले 4 घंटे होते हैं, ये लकवे के मरीज के लिए बहुत ज़्यादा important होते हैं, क्यों होते ह इसको समझने की कोशिश करना, अगर इन 4 घंटे के अंदर एक clot निकल जाता है, तो paralysis होता ही नहीं है, क्योंकि 4 घंटे बुखे प्यासे रह सकते हैं, अगर इस 4 घंटे किसी से miss हो जाएं, पहले 4 घंटे, तो हम क्या देखते हैं, कि patient का हाथ और पैर बंद हो जाता है, क्यो अगर खराब है, तो उस company को डूबने से कोई नहीं बचा सकता, इसी तरह से अगर brain का एक हिस्सा जो आपने हाथ पैर को चलाता था, वो खराब हो जाए, तो आपको paralysis से कोई नहीं बचा सकता, अब अगर दिमाग के अंदर नस्फ फटी है, तो दिमाग के अंदर खून फैल जाता है, फैल गया, तो भी दिमाग को नुक्सान हुआ, तो कहने का मतलब ही है कि लखवा सबसे बड़ा कारण दिमाग की हिस्से को नुक्सान पोचना ही है, अब दिमाग का एक हिस्सा मर गया, तो उसको जिन्दा कर सकते हैं, नहीं कर सकते, क्यों, क्योंकि वो मर गया, अ इसी वज़े से लक्वे को पैरलेसिस को एक ऐसी ला-इलाज बिमारी माना जाता है जहां पर डॉक्टर कहता है कि एक फिजो थेरपिस के पास जाओ वह तुमारी मदद करेगा फिजो थेरपिस करता है हम काम कर रहे हैं और पेशिंट लगा रहता है और इसमें कोई सुधार द आपके शरेकर अंदस सुधार कैसे आया कैसे चलने लगे कैसे बोलने लगे तो तरीके से किताबों के यसापस तो आपको दुबारा से चलने लाइक, बोलने लाइक बनने आही नहीं चाहिए था मगर आपने कभी यह समझने कोशिश नहीं की होगी कि हमारे हर शरीक के अंगे पास एक ताकत होती है आपकी स्किन कट जाए, हड़ी टूट जाए, जुड़ जाती है इसी तरह से किसी भी वज़ा से ब्रेन को नुकसान पहुच जाए, चौन पहुच जाए चीजों को समझने लग लग जाते हो मगर 6 मेने के अंतर यह सुधार आना बंद हो जाता है यानि अगर आज मुझे लखवा हुआ, तो अगले 6 मेने में मेरे में जो सुधार हुआ, वो हुआ उसके बाद को ऐसे भावना बहुत कम हो जाती है कि मैं जो एक्सराइस कर रहा हूँ, मैं जो दवाई खा रहा हूँ, वो मेरे पर काम करेगी दवाई तो छोड़ो, दवाई है ही नहीं लखवी की एक लखवी का मरीद अपना परचा निकाले और एक एक दवाई की सॉल्ट को खुद का खुद सवच करके देखेगा तो क्या देखता है, अरे इसमें तो कोई ब्रेन के लिए दवाई ही नहीं है मल्टी विटामिन खाने से मेरे ब्रेन में ऐसा क्या सुधार हो जाएगा कि यो दुबारा से काम करने लग जाएगा तो ये चीज़ें नहीं देखने को मिलती, कि हम अगर मल्टी विटामिन खा रहे हैं, ताकत की दवाई खा रहे हैं, वीपी की दवाई खा रहे हैं और शुगह की दवाई खारें हैं उसने मेरा ब्रेन ठीक हो जाए इसी वज़े से ब्रेन पर काम करना जन्रूरी है ब्रेन पर काम करोगे लगवे को हरा पाओगे पर रापकी कुई भी दवाई आपके अपक सह नहीं करे डी अब सवाब यह उठता है पर इन कहसा उ और ये मिन इन ने पहले 6 मेने में क्या किया था अपने घाव बरे कैसे बरे यह स्किन की तरह नहीं भरते की चमड़ी कटगी और भर गए ब्रेंग की जो सेल होते हैं वो आपस में बातचित करते हैं यानि अगर मैं अपसे बात कर रहा हूं तो मैं बहुत सारे दिमाग की हिस्सों को इस् इनकी बीच में संचार प्रक्रिया होती है एक करेकशन्स होते हैं जिन्हें चाहते हैं Inter dendrite करेंगा तो form तों हैं किसी Kini Mar Bush हिएं जितने इंट comics होते हैं जितनी जादा सब्रीकाट करनेक्शन घrences करें होते हैं अच्छा सूच पाता है। THE रिष्वत हर इनसान पड़ाई में अच्छा नहीं होता हर इंसान केलिकुलीशन में अच्छा हुए होते हैं इसए हम अलग-अलग काम करने में अच्छ होते हैं यह जो internet internet connections हैं यह जो connection है जो दिमाग आपस में एक गूसरे से बात कर रहे कि ठीक है यह हात उठाना यह पैर उठाना है connection जणा न एक को कमांड करते हैं फिर वो कमाण देरे-डेरे हमारे हाथ की मासपीशियों तब आती है हमारे नर्व सुस्ट्रम का और अगर बेगने कुछ भी काम लेना होता है तो इसको बोलने की ताकत दो इससे समझने की ताकत दो तो यह interdendorite connections बहुत जादा ज़रूरी होते हैं और यही काम करते हैं और उन्हीं में काम करते हैं जहां पर जिन्दा है मरे में नहीं बंद पाएंगे मरे वाले तो मर गए उसे भूल लाओ पूर्ण गवा दिया हमने उसको तो जो हमारे जिन्दा सेल हमारे brain में बचे हुए हैं जिनकों किसी टैक्वा नुक्षान खुण की ठक्की की वज़ा से या फिर brain हैमरेट की वज़ा से नहीं हुआ वही सेल अपने अंदर और इंटर इंटर इंटराइट चल रहा है समय पूरा bypass बंद कर रखा है बुरी road highway बंद कर रखा है तो क्या मैं चंडिकर जा पाऊंगा यह नहीं जा पाऊंगा मैं जा सकता हूँ, मैं गावों का छोड़ा रस्ता ले लूँगा, टाइम जब दर लगेगा, बट मैं पहुंच जाँगा, है ना, तो इसी तरह से brain भी काम ही करता है, कि जो हिस्सा damage है, उसको bypass करके निकल जाता है, क्यों, कैसे कर गया, इंट्रेट इंट्रेट कनेक्शन से कर गया, तो यह जो cell जो हमारे brain में बचे भी होते हैं, उनकी अंदर करम इंट्रेट इंट्रेट कनेक्शन को और complex कर देते हैं, तो कोई भी paralysis उसका operation दुबारा से चलने बोलने लाइक बन सकता है, हाँ या ना, हाँ, अब यह इंट्रेट इंट्रेट कनेक्शन पहले 6 मेने में का अपने आप बने, किसी दवाई की जुरूत नहीं थी, अब इस टाइम के अंदर मरीज किसी गुर्द्वारे जाता है, मंदर जाता है, करना मिलता है, क्योंकि ब्रेन कर रहा है, कोई दवाई नहीं कर रही, ब्रेन अपने आप कर रहा है, तो इस टाइम में किसी का भी हाथ लगता है, तो मरीज को लगता है, कि हाँ, मैं ठीक हो जाऊंगा, ये 6 मेनी बीद गए, उसके बाद आप किसी जगा चले जाओ, आपको कंपलक्स करना है, अब सवाल यूटता क्या हम कर सकते हैं, कर सकते हैं, कैसे, उसको समझाने कोशिश करता हूँ, एक बच्चा, जब पैदा होता है, तो उसके दिमाग के अंदर ये जो निरोंस होते हैं, नमबर अफ निरोंस हमाइख पता तो, बात बताता हूँ, आगो पत हमारा दिमाग का साइज बढ़ा होता चला जाएगा, मगर सेल्स उतनी ही रहेंगे, मगर हमारे किसी शरी के हिस्से में ऐसा नहीं होता, वो मातरा में बढ़ते हैं, संख्या में बढ़ते हैं, और वो विकास का दर शुरू होता है, तो ब्रेन जब छोटा था, तो निरोंस उतनी ही थे, जितने अभी हैं, खुस्ता उसे कम हो, मगर ब्रेन ने विकास किया, क्योंकि उसने अपने अंदर इंटर इंटरेंट कनेक्शन को बढ़ाया, नैच्रल तरीके से बढ़ाया, ये जो नैच्रल प्रक्रिया है, अगर हम इसे दुबारा से इनिशियेट कर सकें, क जाती है, और इसको करने के लिए हमें ब्रेन को और गहराई से समझना पड़ता है, क्योंकि ब्रेन की ये जो नए कनेक्शन है, ये एस पर रिक्वायर्मेंट बनते हैं, यानि अगर मुझे बोलनी की इच्छा कर रही है, मैं बोला चाहता हूँ, मैं तब ही बोल पाऊंगा क्योंकि तब ही में ब्रेन के अंदर वो कनेक्शन बनेंगे, जो मुझे बोला पाऊंगे, यानि अगर मैं चलना चाहता हूँ, तो मुझे चलना की कोशिश करनी पड़ेगी, अगर मैं कोशिश नहीं करता, तो ये कनेक्शन नहीं बनेंगे, तो जरूरी ही हो जाता है सही exercise क खॉय साथ बंढ़ बेंग हंता क्योंने अपने अपने ब्रेन को सब्सक्राइब बड़ाेया उस टरह चाहिए उसे नाप scripture से समझो मैं बैंक में कैशेर हूं मेरी आज पहली दिन है नोकरी का मैं नोट गिन रहा हूं पीछे लाइन लग जाती है याद है तुराने दिन तो काउंटर नहीं हुआ करते थे नोट के तो हम खड़े रहते थे कि बीरी-बारी का पाएगी कब हो अपने नोट गिनेगा और क क्योंकि उसने उस काम को दिन बे दिन रोज के रोज करता रहा और जब उसने इतना किया कि वह उसमें निपन हो गया अच्छा हो गया तो हमने एक्सरसाइज को भी वह सिलेक्ट करना होता है जो पैलेसिस मरीज को दुबारा से चला सके वह तैयन नहीं पाएगा मानता हूं भी मानता हूं फड़ चलने में बैटर होगा तो हमें यह समझ में आगे है कि ब्रेन को हम सब चीजों में हम उसको नहीं कर सकते हैं तो पहला काम हमने नियूरे के हमने इंटर Precis को ब्रेynn के अनदर बढ़ाया और उसके बात शाहीं रस्ता गलत रस्त पकड़ा तो उसका जो चलना चाहते हो तो चलो अगर आप चलने से चुक जाओगे आप सैक्लिंग करोगे कि बैठ की होती है तो आप बैठी ही रह जाओगे कभी चल नहीं पाओगे इसलिए फिजो थेरपी जब हम करवा रहे होते हैं तो हम एक इस नोटिस करते हैं कि पेशिंट लेट की जो एक्सर हमें यह चीज़ें बहुत देसे समझ में आती हैं तो जरूरी है सही एक्सराइस का सेलेक्शन और ब्रेंग की अंदर इंट्रेटरेंट करेक्शन को बढ़ाना जब यह दोनों चीज़ें साथ साथ होती है पेरलेसिस का मरीज की लाइफ सुधर जाती है और वही तो हम चाहत गहराई से समझना न जब यह बिंदी को गहरसे समझ जाएंगे उस जर से काम करेंगे सही तरीके से काम यह recording युसा है कि क्या सु पुराने तो वो ठीक नहीं होता वो भी ठीक होता है टाइम जादा लगता है और अपने आपके अंदर कमियां देखने में कोई हज नहीं होता अपनी दवाईयों के अंदर कमियां देखने में कोई हज नहीं है और अपने डॉक्टर के अंदर कमियां देखने में कोई हज नही है। मगें जब सारे मिलके काम करते हैं तो पैर यहाट से काम करते हैं तो पैर यह प्रिक्षान की लाइफ बदल जाती हैं अब मैं आपको कुछ पेशन दिखाता हूं खुद बाख हो देखना ऑगो और फिट ना किस पारिए अपने आप समंझ में आ जाये का कि हम भी सुधार अपने अंदर लेकर आ सकते हैं अगर हम सही तरीके से सही डिरेक्शिन और मुव करते हैं तो एक गलत स्टेप एक गलत डिसीजन लाइफ फराब कर देता है अगर्श्काव मेला नाव है दॉक्तर पूरुदावन और आज हमारे पास एक पेशेंट ऐसे हैं जिनको प्लॉट आया था राइट साइट में राइट साइट में प्लॉट आने की वज़ए से इंका लेफ साइट और बार्लाइस हो गया था पर विशिल कुछ ऐसी कि जब हमा इस तक कि तक कि अगर्ष बढ़ा है था पर आएट साव डिसमाच को अर तब क्या धिक्कत हुए थी तब सर्मेक को मैं को आके सिरफ काम पेसे 8 बजे आके सावाड़ वाजे खड़ा ख़गा था तरफ चाय चाय पीती नहीं अच्छा पीने के वाद मेरे हाथ मेरे हाथ में बोर पेर मेखदा यहाथभाएदा रिका गया है अजिए यहाथपना वहाथदा यहाथगाइसा जल्री एक एक रखुछा पीती है। सुवियों मेरे से वोली क्या हो है। मैंने बेदाख़ गई खुछ अजीव अजीम एक लिए। कुछ हैं दो इस कूट पर बठाके मुड़ी आ वन ले थी तो आ हैं जा या तो आ या या कि मेरा ट्रीव चार दी आख चार दी उस से वालों गों दिस चार्ज कर दे हैं तो जब वहां से आय तो क्या कंडीशनृ थी येक एंप इन उनस्फ मेरे प्रफेस प्रेश पंगें पहुी आग ला इतला है lepzeug अट सूंधा चुक हो इस अच की को a जब सॉन साइंस नजी यृट पर अगयृ माय तो क्नुलिश दो क्या कन्दीनिशंत थिए अच्छा अब पुर हट अठाओ तेटे श कि अषम Junior में से बिचाट में चीजे अब पगड़ने वह दिद्खतों है कि इसकी इंपूमें डुप जाती है वो शुरुबात करनी कि लिए हाथ पैचिन्मसल्स परामिया करना बढदा है कि वी क्ष़जिडी पेशिट कुछ दो पेशली है रही हिवा रही हएं पर देमिग हुआ अभी एक महीना हुआ है, अभी हम दोड़ा सा और आगे चलेंगे, दो-तीन मेना कॉस करेंगे, वसके बाद मुझ जो नहीं लगता कि आपको अपको और टीट्मेंट लिने कि जुद पड़ेंगे पक्तर छुद पहुआ है, चले, इतना लंबा तो नहीं है काफी जिए आजीजेगे जए है उन्ही अग्यायद बाद कर अचले, अचले इतना लंबा तो नहीं जाए काफी आपको अफ्सिए शाइगे, जिए यौ अगली मेनी मेने आजाएगे तो आप अलमस्टू चूगे हो जो डामेज हुआ था उसको भी बादा टाइम नहीं हुआ था अगर यह पेशन्ट सिक्स मन के बाद आता तो इसमें इंपुर्मेंट डिरी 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 क्योंकि यह अपने उस टाइम तरा है जो पुछ करते हैं तो तो खुछ समझ गए अप तो जरूरी है पहले अपने ऑंदर इ дополн अख्णा होना कि मैंने ठीक होना है मैं ठीक होके रहूंगा मैने आज अपने अंदर अपने जीवन को मैने बदलना है दूसरा काम। exercise में एक करूंगा और उसे इत्ना करूंगा कि मैं इसमें अच्छा हो जाओं मुझे नहीं करनी कोई ऐक्षसराइज में यकर चलना है तो मैं अपने छिफ चलूगा और सिरी मेर को ठीक करने के एक सिम्पल इससाइस सिह चलना सोच रहे हो समझ रहे हो कि मैं शिफ चलने और शों पाऊँगा क्यों ना मुझे सइड में एसब सरहने तो थि हिय्ज चलता हूं तो मैं फेसी तरग चलता हूं जब कैसे समझ गए होगे और कोई भी पेश्ट आपको लखवेगा मेलेगा तो आपसे समझा भी सकते हो कि भाई आपके हाथ दिग्कत क्या है और यह बहुत जाता जरूरी हो जाता है आज के जमाने में जब चीजें बहुत बदल गई है क्योंकि अगर आप बीमारी को समझते नही तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आज आपके लाइफ में कुछ न कुछ चेंज होगा बदलाव होगा और अच्छे डिरेक्शन में जाएगा पॉजिटिव साइड जाएगा अब मैं उम्मीद करता हूँ कि नेक्स वीडियो में जब हम मिलें तो कम से कम अपने वीडियो में तब तकलिए नमश्कार